हाथरस में जिस बाबा नारायड हरी के समागम में 121 महिलाओं की मौत हो गई थी उसका नए इंटर्वियू सामने आया है और खास बात ही है कि सूरशपाल नाम का ये बाबा कहतो रहा है कि इस घटना के बाद से ही वो अफसाद ग्रस्त है लेकिन उसकी बातों को सुनकर लगता है कि मरने वालों को लेकर उसे कोई जादा अफसोस नहीं है सूरशपाल ये कह रहा है कि होनी को कौन टाल सकता है सब को एक दिन जाना है कोई पहले तो कोई बाद में जाएगा हम दो जुलाई कि घटना के वाद से बहुत ही आउशाग से ग्रस्त हैं लेकिन को को कौन टाल सकता है जो आया है उसे एक दिन तो जाना भी है कर दो जाना है